नमस्कार दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है SSBCrackExams में। मेरा नाम है साक्षी और आज के सेशन में हम डिस्कस करने वाले हैं distinguished service and gallantry medals के बारे में, जिसको हम विशिष्ट सेवा एवं वीर पदक के नाम से भी जानते हैं। अगर आप SSBCrackExams को कंटिन्यूसली फॉलो कर रहे हैं तो आप जानते होंगे कि हमने Gallantry Awards के बारे में ऑलरेडी डिस्कस कर लिया है। आप चाहें तो हमारे यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उस सेशन को देख सकते हैं। इस सेशन को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि आप अगर डिफेंस एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो SSBCrackExams आपके लिए बेस्ट ऑप्शन है। यहाँ पर आपको डिफेंस एग्जाम्स यानी कि NDA, CDS, AFCAT, Territorial Army जैसे सारे एग्जाम्स के लिए सारा का सारा relevant content, study materials, quizzes, mock test, ये सारी चीज़ें मिलेंगी। बाकी की जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट SSBCrackExams में जा सकते हैं। आप चाहें तो हमारे social media platforms Instagram, Twitter, Facebook और टेलीग्राम पर हमें फॉलो कर सकते हैं। वहां पर आपको डिफेंस से रिलेटेड सारी इंस्टेंट इन्फॉर्मेशन और नोटिफिकेशंस मिलती रहेंगी। आप चाहें तो हमारे मोबाइल ऐप SSBCrackExams को भी गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं हमारा सेशन और हम आज डिस्कस करने वाले हैं distinguished services and gallantry medals के बारे में। तो बेसिकली ये डिस्टिंग्विश्ड सर्विसेज और गैलेंट्री मेडल तीन तरह के होते हैं जिन्हें विशिष्टता के आधार पर बांटा गया है। पहला है Sena Medal, यह आर्मी के यानी कि थल सेना के लिए है। दूसरा है Nao Sena Medal जो कि नेवी यानी कि नौसेना के लिए है। और तीसरा है Vayu Sena Medal जो कि नाम से ही आप जान सकते हैं कि यह वायुसेना यानी कि एयरफोर्स के लिए है। तो आज के सेशन में हम एक एक मेडल के बारे में, उसके फीचर्स के बारे में, उसके एलिजिबल कैटेगरीज के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं पहले मेडल से, जिसका नाम है Sena Medal, जिसे शॉर्ट में एसएम भी बोला जाता है। इसे भारतीय सेना के सैनिकों को ऐसी असाधारण कर्तव्यनिष्ठा या साहस का परिचय देने वाले विशिष्ट कार्यों के लिए दिया जाता है और ऐसे कार्य जो सेना के लिए विशेष महत्व रखते हों। Sena Medal को 17 जून 1960 में प्रेसिडेंट द्वारा स्थापित किया गया था। Sena Medal सैनिक की मृत्यु के उपरांत भी दिया जा सकता है, यानी कि इस अवार्ड को पॉस्च्यूमसली भी दिया जा सकता है। और अगर हम इसके बार की बात करें तो पदक के बाद प्रत्येक सेना पुरस्कार के लिए बार दिया जाता है। नेक्स्ट हम इसके एलिजिबल कैटेगरीज के बारे में बात करेंगे। तो indian army की सारी की सारी रैंक्स इसके लिए एलिजिबल हैं। और अगर हम इसके डिज़ाइन की बात करें, इस मेडल के डिज़ाइन की बात करें, तो ये होता है सर्कुलर शेप का, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। और ये बना हुआ होता है सिल्वर का, यानी कि जो धातु होती है वह सिल्वर की है। साथ ही में अशोक लीव्स के साथ अलंकृत है थ्री एम एम चौड़ी एक मेटल की स्ट्रिप जो कि जुड़ी हुई है रिम से और जिसमें संगीन ऊपर की ओर इंगित है।
अगर हम इसके रिवर्स साइड की बात करें तो मेडल में है एक आर्म सेंट्री और ये आर्म सेंट्री जो है वो रिम के साथ उभरा हुआ है और साथ में है शिलालेख जिसमें लिखा हुआ है Sena Medal. तो चलिए हम बात करते हैं रिबन के डिज़ाइन की। रिबन का कलर है रेड कलर, यानी कि रिबन लाल कलर का है, जिसमें सेंटर में है एक पतली सी ग्रे कलर की स्ट्रिप जो कि इस रिबन को दो भागों में विभाजित कर रही है। वैसे तो Sena Medal कई लोगों को दिया गया है, लेकिन लेफ्टिनेंट कर्नल मिताली मधुमिता जी की कुछ खास बात है। यह इंडिया की पहली फीमेल आर्मी ऑफिसर हैं जिन्हें गैलेंट्री अवार्ड से नवाजा गया है। 2010 में काबुल की इंडियन एम्बेसी में जो टेररिस्ट अटैक हुए थे वहां इन्होंने लगभग 19 लोगों की जान बचाई थी एवं अपनी शूरवीरता और बहादुरी दिखाई थी। तो चलिए हम बात करते हैं अगले मेडल के बारे में जिसका नाम है Nao Sena Medal. जैसा कि मैंने बताया था, Nao Sena Medal नौसेना के लिए है, यानी कि यह Indian Navy के लिए है। इसे भारतीय सेना के Indian Navy के सैनिकों को ऐसी असाधारण कर्तव्यनिष्ठा या साहस का परिचय देने वाले विशिष्ट कार्यों के लिए दिया जाता है, ऐसे कार्य जो सेना के लिए विशेष महत्व रखते हों। Nao Sena Medal को 26 जनवरी 1960 को प्रेसिडेंट द्वारा स्थापित किया गया था। Nao Sena Medal को सैनिक की मृत्यु के बाद भी दिया जा सकता है, यानी कि यह अवार्ड पोस्टमसली भी दिया जा सकता है। और अगर हम इसके बार की बात करें तो पदक के बाद प्रत्येक नौसेना पुरस्कार के लिए बार दिया जाता है। तो चलिए हम इसके एलिजिबल कैटेगरीज के बारे में बात करते हैं। तो एलिजिबल है इसके लिए Indian Navy की सारी की सारी रैंक्स। और इसके अगर हम मेडल के डिज़ाइन के बारे में बात करें तो ये होता है पेंटेंगुलर शेप का, लेकिन इसके जो साइड्स हैं वो कर्व्ड हैं, यानी कि वो घुमावदार हैं, जैसा कि आप इस इमेज में देख सकते हैं। साथ ही में अशोक लीव्स के साथ अलंकृत है तीन मिलीमीटर चौड़ी एक मेटल की स्ट्रिप जो कि जुड़ी हुई है रिम से और बीच में उभरा हुआ है नेवल क्रेस्ट। और अगर हम इसके रिवर्स साइड की बात करें तो इसके रिवर्स साइड में बना हुआ है त्रिशूल, जो कि अंदर है एक सर्कल के एवं एक रस्सी के। साथ में उभरा हुआ है शिलालेख जिसमें लिखा हुआ है Nao Sena Medal. तो चलिए हम रिबन की डिज़ाइन के बारे में अगर बात करें तो इसका कलर है नेवी ब्लू, ओके, जिसमें बीच में उभरी हुई है वाइट कलर की पतली सी स्ट्रिप। जो डार्क ब्लू कलर का पार्ट है वो है 15 mm का और जो वाइट कलर की स्ट्रिप है उसकी विड्थ है 2 mm की। और अगर हम Nao Sena Medal अवार्डी के बारे में बात करें तो कैप्टन नवीन थापा से बड़ा नाम कुछ हो ही नहीं सकता। इन्होंने सी किंग 46 विमान कप्तान के रूप में बहुत खराब समुद्र परिस्थितियों एवं बहुत अंधेरी रात में खराब मौसम का सामना करते हुए इंडियन कोस्ट गार्ड के पांच ऑफिसर्स एवं indian army के एक जवान की जान बचाई थी। इसके अलावा इन्होंने कई आपातकालजनक परिस्थितियों का सामना बहुत ही बहादुरी और निष्ठा के साथ किया।
तो चलिए हम बात करते हैं Vayu Sena Medal के बारे में। इसे भारतीय वायुसेना यानी कि एयरफोर्स के सैनिकों को ऐसी असाधारण कर्तव्यनिष्ठा या साहस का परिचय देने वाले विशिष्ट कार्यों के लिए दिया जाता है, ऐसे कार्य जो सेना के लिए विशेष महत्व रखते हों। Vayu Sena Medal को 26 जनवरी 1960 को स्थापित किया गया था और उन्नीस सौ चौरानवे में इसको दो अवार्ड्स में डिवाइड कर दिया गया, वायु मेडल डिवोशन टू ड्यूटी और वायु मेडल गैलेंट्री अवार्ड। इसके अलावा Vayu Sena Medal को पोस्टमसली यानी कि सैनिक की मृत्यु के उपरांत भी दिया जा सकता है और बार के लिए भी वही कंडीशंस हैं, यानी पदक के बाद प्रत्येक Vayu Sena Medal के लिए बार दिया जाता है। तो चलिए हम इसके एलिजिबल कैटेगरीज के बारे में बात करते हैं। तो इसके लिए एलिजिबल हैं ऑफिसर्स और एयरमैन जो कि रेगुलर एयरफोर्स के हों या फिर ऑक्सिलरी एयरफोर्स के। इसके अलावा आर्मी ऑफिसर्स जो कि एविएशन कॉर्प्स में पायलट की तरह काम कर रहे हैं, वह भी Vayu Sena Medal के लिए एलिजिबल होते हैं। इसके बाद हम बात करेंगे मेडल के डिज़ाइन की। तो ये मेडल थोड़ा डिफरेंट होता है। इसका जो शेप है वो है 5 पॉइंटेड स्टार के जैसे। यह बना हुआ होता है स्टैंडर्ड सिल्वर का। इसके साथ भी अशोक लीफ के साथ अलंकृत है 3 एम एम चौड़ी एक मेटल की स्ट्रिप और इसके सेंटर में जैसा कि आप देख सकते हैं बना हुआ है भारत का राष्ट्रीय चिन्ह, the lion capital of Ashoka. तो चलिए अब हम इसके रिवर्स साइड के बारे में बात करें। तो इसके रिवर्स साइड में बना हुआ है हिमालयन एज और साथ ही साथ में है उभरा हुआ शिलालेख। और अगर हम इसके रिबन के डिज़ाइन के बारे में बात करें तो रिबन की जो विड्थ है वो है 32 एम एम की, जिसमें बनी हुई है ऑल्टरनेट स्ट्रिप्स सेफ्रन कलर की और ग्रे कलर की। और हर एक स्ट्रिप का जो साइज़ है, हर एक स्ट्रिप का जो विड्थ है वो है 3 एम एम। तो अगर मैं बात करूं Vayu Sena Medal अवार्डी की, तो सबसे बेस्ट एग्जाम्पल तो हो सकता है यही। पुलवामा अटैक के बाद 26 फरवरी को बालाकोट में जैश ए मोहम्मद आतंकी प्रशिक्षण कैंप में बमबारी करने वाले 5 भारतीय वायुसेना पायलटों को Vayu Sena Medal से सम्मानित किया गया था और इनका नाम था wing commander Amit Ranjan, squadron leaders Rahul Baisoya, Pankaj Bhujade, KVN Reddy और शशांक सिंह। तो गाइज ये हुई बात डिस्टिंग्विश्ड सर्विसेज एवं Gallantry Medals के बारे में। भारतीय सेना की जितनी भी तारीफ की जाए और जितने भी शब्दों से उसके बारे में बोला जाए वो भी कम है। I know आप में से कई लोग भारतीय सेनाओं में जाने के लिए सपने देख रहे हैं। मैं विश करती हूँ आप सभी की तमन्नाएं पूरी हों। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। टिल देन स्टे मोटिवेटेड। जय हिंद।